जय गुर्देव सन 1973 में परम पुझे बाबा जय गुर्देव जी महराज का बड़ा ही अनूठा और एतिहासिक कारेकरम हरिद्वार के चमगादर टापू पर हुआ था तो एक सादू जी ने अपने अनुभव बतलाया अपना अनुभव कि हरिद्वार में इतने आदमी कभी कुम्ब के मेले में भी नहीं आए जो इस कारेकरम में आए उन्होंने बतलाया कि मैंने बाबा जय गुर्देव जी महराज की बड़ी चर्शाएं सुनी थी और मन में ये इच्छा थी कि उनका दर्सन करूँ तो मैंने मन में सोचा कि मैं बाबा जय गुर्देव जी महराज का दर्सन करने जाऊंगा और लेट कर उन्हें दंडवत पर नाम करूँगा और जब मेरी पीट ठोक कर वे मुझे उठाएंगे तब ही उठूँगा अगर वे ऐसा नहीं करते हैं तो समझूँगा कि वे अंतर्यामी नहीं है मैं ध्रड निश्चे करके बाबा जी की कुटिया पर दर्सनों के लिए अपने साथियों के साथ चल पड़ा और जब मैं बाबा जी के सामने पहुंचा तो फोरन लेट गया और हाथ फेला दिये तो बाबा जी ने तुरन जुक कर मेरी पीट को ठोका और बोले कि अच्छा भाई ठीक है मुझे अपने प्रसन का उत्तर मिल चुका था और मैंने अपने साथियों से कहा कि ये बहुत बड़ी हस्ती जमीन पर उत्री हुई है और ये जो खुछ भी कर दें वो थोड़ा ही है ये वाकिया चमगादर टापू पर हुए उस हैतिहसिक कारेकरम के दोरान का है जैरुदे